ये है दोस्तों Oyster Mushroom, इससे बनाएंगे हम आज कढ़ाई Oyster Mushroom. तो दोस्तों कढ़ाई Oyster Mushroom कैसे बनाएंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो में दोस्तों बनिए रहिए। तो चलिए दोस्तों कढ़ाई Oyster Mushroom बनाना शुरू करते हैं। तो ये है दोस्तों Oyster Mushroom, जिसे हम डिंगरी मशरूम के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें मशरूम की कटिंग करनी है। तो ये देखिए मशरूम की कटिंग आपने कैसे करनी है। इतनी दोस्तों आपने पीसेस करने हैं, ज़्यादा बड़ा पीस नहीं रखना है। तो ये देखिए मैंने मशरूम के पीसेस बिल्कुल एक साइज़ में काट दिए हैं। इसके बाद दोस्तों हमें मशरूम की फर्स्ट मैरिनेशन करनी है। तो फर्स्ट मैरिनेशन के लिए मैं सबसे पहले मशरूम को डिप बोल में डालूंगा। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून देगी मिर्च पाउडर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और साथ में करेंगे हरी मिर्च ऐड। हरी मिर्च दोस्तों जितनी आपको स्पाइसी पसंद हो उतना ही हरी मिर्च डालें। तीन बड़े चम्मच यहाँ पे हम ऐड करेंगे दही के। तो मैंने यहाँ पे दही ऐड कर दी है। एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसके बाद दोस्तों हमें इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मशरूम दोस्तों मैरिनेट हो चुका है। इसके बाद हमें प्याज की कटिंग करनी। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े प्याज लिए हैं। इसे हमें जूलियन कटिंग यानी पतली स्लाइस में काटना है। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल पतली स्लाइस में प्याज काटना शुरू कर दिया है। तो ये देखिए दोस्तों प्याज कट चुका है। इसी के साथ में हमें टमाटर काटना है। तो यहाँ पे मैंने पांच टमाटर लिया है। पीछे वाला पार्ट हमें काट के फेंक देना है और इसे हमें चार हिस्सों में डिवाइड करना है। तो ये देखिए चार हिस्सों में दोस्तों मैंने टमाटर को डिवाइड कर दिया है। इसके बाद सबसे पहले हम बनाएंगे ग्रेवी। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने एक फ्राई पैन लिया है। तीन बड़े चम्मच इसमें रिफाइंड ऑयल के ऐड किया है। रिफाइंड ऑयल को गर्म करेंगे और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे प्याज को। तो यहाँ पे मैंने प्याज ऐड कर लिया है। प्याज को हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। प्याज हल्का सा भुन चुका है। इसके बाद हमें ऐड करना है टमाटर। तो ये देखिए दोस्तों टमाटर ऐड हो गया है। प्याज और टमाटर को हमें तब तक भूनना है जब टमाटर की हल्की सी बाहर की स्किन निकलने लग जाए। तो ये देखिए दोस्तों हल्की सी स्किन निकलने लगी है। कंटिन्यू हमें प्याज और टमाटर को फिर से चलाते रहना है। और इसके बाद दोस्तों हमें इसमें ऐड करना है नमक। हाफ टी स्पून मैंने नमक ऐड किया है। हाफ टी स्पून ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून ऐड करेंगे देगी मिर्च पाउडर और इसे हमें अच्छी तरीके से फिर से मिक्स करना है। प्याज, टमाटर और मसालों को भी हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है। तो ये देखिए दोस्तों, मिक्स हो गया है। इसे हमें चार से पाँच मिनट तक इसी तरीके से कंटिन्यू पकाते रहना है। टमाटर बिल्कुल गल जाए उसके बाद हमें इसे ठंडा करना है। तो ये देखिए दोस्तों, टमाटर बिल्कुल गल चुके हैं। इसके बाद हमें इसे ठंडा करना है। तड़के के लिए मैंने एक बारीक प्याज काट के रखा हुआ, एक बारीक टमाटर काट के रखा हुआ, साथ में यहाँ पे डाइस कटिंग शिमला मिर्च काट के रखी है और डाइस कटिंग प्याज काटा हुआ। इसके बाद दोस्तों हमें ग्रेवी को ग्राइंड करना है। तो ये देखिए दोस्तों, ग्रेवी ग्राइंड हो चुकी है। कलर आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। इसके बाद एक फ्राई पैन लेना है, उसमें ऐड करना तीन बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो रिफाइंड ऑयल को दोस्तों हमें हल्का सा गर्म करना है। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है। इसके बाद प्याज और शिमला मिर्च को ऐड करेंगे और शिमला मिर्च प्याज को हमें हल्का सा फ्राई करना है। तो ये देखिए दोस्तों, शिमला मिर्च प्याज हल्का सा फ्राई हो गया है। इसके बाद हमें इसे तेल से निकाल देना है और इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून धनिया साबुत, हाफ टी स्पून जीरा साबुत ऐड करेंगे, तीन से चार लाल मिर्च साबुत। इसे थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। तो यहाँ पे लहसुन मैंने ऐड कर दी है। लहसुन को हल्का सा ब्राउन करेंगे। इसके बाद दोस्तों हमें इसमें ऐड करना है बारीक कटा हुआ प्याज। तो ये देखिए प्याज ऐड कर दिया है। प्याज को भी हल्का सा भूनना है, हल्का सा इसे गोल्डन ब्राउन करना है। तो ये देखिए प्याज हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। साथ में दोस्तों ऐड करेंगे टमाटर। तो ये देखिए टमाटर भी मैंने ऐड कर दिए हैं। प्याज और टमाटर को एक साथ हमें दो से तीन मिनट तक कंटिन्यू भूनते रहना है, पकाते रहना है। इसके बाद दोस्तों हमें इसमें ऐड करना है नमक। जितना आपको नमक पसंद हो उतना ही नमक डालिए। तो नमक ऐड हो गया है। इसके साथ में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून देगी मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ऐड करेंगे जीरा पाउडर और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। इन सभी चीज़ों को दोस्तों हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है। प्याज और टमाटर के साथ मसालों को अच्छी तरीके से पकाना है। और इसके बाद थोड़ा सा दोस्तों हमें इसमें पानी ऐड करना है। मैंने यहाँ पे आधी कड़छी पानी ऐड कर दी है। मसाले अच्छी तरीके से पका लेना है। तो ये देखिए दोस्तों मसाले बिल्कुल पक चुके हैं। ग्रेवी को ऐड करेंगे और ग्रेवी को दोस्तों इसके बाद हमें दस से पंद्रह मिनट तक कंटिन्यू पकाते रहना है। ग्रेवी थोड़ा थिक है, गाढ़ी है, तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पानी ऐड कर दिया है। तो ग्रेवी दोस्तों पकने लग गई है। और ये है दोस्तों Oyster Mushroom जो मैंने पहले मैरिनेट किया था और इसके बाद हमें ग्रेवी में ऐड करना है Oyster Mushroom. तो ये देखिए मैंने Oyster Mushroom ऐड कर दिया है। तो ये देखिए दोस्तों ग्रेवी के साथ बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। इसके बाद हमें इसे पाँच से दस मिनट तक कंटिन्यू पकाते रहना है और इसके बाद ऐड करना है फ्राई किया हुआ प्याज और शिमला मिर्च, साथ में हरा धनिया ऐड करेंगे। थोड़ा सा जूलियन कटिंग अदरक मैंने ऐड कर दिया है। इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे और ये दोस्तों लगभग पक चुका है और ये हो गया है दोस्तों कढ़ाई Oyster Mushroom तैयार। तो दोस्तों आपने देखा मैंने किस तरीके से कढ़ाई Oyster Mushroom बनाया है। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों एक नई रेसिपी के साथ, तब तक जुड़े रहिए हमारे अपने चैनल cookingwithmanoj में।